जादोई बांसुरी एक गाउं में बहुत ही गरीब परिवार रहता था उस परिवार में तीन लोग थे सुमित्रा, जगतलाल, उनका बेटा पवन जगतलाल आसपास के खेतों पर काम मागने जाया करता था लेकिन उसे कोई काम नहीं देता था पवन ने अपना पूरा बच्पन गरीबी में बिताया अब वेह 16 साल का हो चुका था वेह भी काम ढूरने जाना चाहता था लेकिन उसके माता पिता उसे अभी काम करने से मना करते थे मा, अब तो मैं बड़ा हो गया हूँ मैं कुछ काम कर सकता हूँ काम मिल जाएगा तो हमारी स्तिती अच्छी हो जाएगी नहीं बेटा, अभी जितना है उसमें ही रह लो कुछ सालों के बाद काम ढूरने जाना इन लोगों के पास कुछ ही पैसे होते थे जिससे वेह सिर्फ दो समय का भोजन ही कर पाते थे एक दिन घर में कुछ नहीं बचा था जिसे सुमित्रा बना सके इसलिए वेह पवन को बुलाई और उसने कहा बेटा, एक काम कर, मैं तुझे कुछ पैसे दे रही हूँ इन पैसों से राशन लेया, फिर खाना बना कर खिलाती हूँ ठीक है मा, मैं अभी जाता हूँ बच्पन से लेकर आज तक पवन को एक भी खिलोना नहीं मिला था वेह किसी भी चीज की जिद नहीं किया करता था क्यूंकि वेह घर की हालातों को समझता था लेकिन आज जब वेह बाजार आया तब एक चीज ने उसका ध्यान अपनी और आकरशित किया एक व्यक्ति धेर सारी बासुरी लेकर ख़डा था पवन की आखे उन बासुरी से नहीं हट रही थी वेह बासुरी वाले के और भी करीब आ गया और बासुरी देखनी लगा सभी बासुरी में से एक बासुरी बहुत खूपसूरत दिख रही थी पवन उसकी ओर देखे जा रहा था पवन को बासुरी की ओर देखता हुआ देख बासुरी वाले ने कहा क्या हुआ बच्चे? क्या देख रहे हो? यह चाहिए क्या? नहीं मुझे नहीं चाहिए इतना कहकर वे दोड़ता हुआ वहां से चला गया लेकिन अभी भी वे मुढ मुढ कर उसी बासुरी को देख रहा था फिर अचानक वे वापस बासुरी वाले के पास आया मुझे ये बासुरी चाहिए ठीक है अभी देता हूँ पवन ने बासुरी ली और पैसे दे दिये बासुरी पाकरवे बहुत खुश हुआ और लगातार उसे बजाता रहा फिर कुछ घंटों के बाद घर पहुँचा पवन इतने घंटों से कहा थे तुम तुम्हें पता है न मैं कबसे राशन का इंतिजार कर रही हूँ चलो अब जल्दी से खाना बनाना शुरू करती हूँ मा राशन नहीं आ पाया क्यूँ? पवन अपनी जेब से बासुरी निकालता है और मा को दिखाता है मैंने उन पैसों का ये बासुरी खरीद लिया क्या? तुम्हारे पास दिमाग है या नहीं? तुम्हें घर की हालत का पता है या नहीं? क्या जरूरत थी इसे खरीद देगी? अब क्या हम इस बासुरी को खाएंगे? जगतलाल भी घर आता है और यह देखकर पवन पर बहुत गुस्सा करता है मा पिताजी दोनों से इतनी डाट सुनने के बाद पवन रोने लगता है और रोते रोते घर से बाहर आ जाता है एक नदी के किनारे आकर बैट जाता है और अपनी किस्मत पर रोनी लगता है ये मैंने क्या कर दिया? मा, पिताजी सही कह रहे हैं मैं खाने के बदले ये बासुरी कैसे खरीच सकता हूँ? पता नहीं, इस बासुरी को देखकर मुझे क्या हो गया? आज इस बासुरी की वज़े से मुझे इतनी डांट सुननी पड़ी मुझे नहीं चाहिए ये बासुरी पवन गुसे में बासुरी को नदी में फेट देता है और घर चला जाता है घर आकर मा, पिताजी से माफी मांगता है और कहता है पिताजी, अब से ऐसा कुछ नहीं करूँगा मा, पिताजी उसे माफ कर देते हैं आधी रात हो रही है अचानक पवन के कानों में बांसुरी की धुन सुनाई देने लगती है पवन कई बार उसे नजर अंदाज करने की कोशिश करता है लेकिन बांसुरी की आवाज आनी बंद नहीं होती ऐसा लग रहा था जैसे बांसुरी की आवाज पवन को अपनी और बुला रही हो पवन उठा और आवाज का पीछा करने लगा पीछा करते करते पवन उसी नदी के पास पहुचा जिसमें उसने बासुरी को फेका था अरे आवाज तो यहीं से आ रही है एक पेड़ के पास से आवाज आती है पवन इधार आओ पवन मुड़कर देखा तो वहाँ बासुरी खड़ी थी जिसे उसने नदी में फेकी थी बासुरी बहुत चमक रही थी और पवन से बाते कर रही थी पवन मेरे पास आओ पवन आश्च्यरे में पर जाता है फिर बासुरी के पास जाता है मैंने तो बांसुरी को नदी में फैंक दिया था फिर ये यहां कैसे पवन मैं कोई आम बांसुरी नहीं हूँ मैं जरूरत मन लोगों की मदद करती हूँ क्या सच में हाँ पवन मैं तुम्हारी तीन इक्षाइं पूरी कर सकती हूँ फिर मैं तूट जाओंगी और हमेशा के लिए खत्म हो जाओंगी लेकिन ऐसा क्यों? मुझे किसी जरूरत मन की तीन इक्षाएं पूरी करने के लिए ही बनाया गया है मेरा काम खत्म हो जाएगा तो मैं गायब हो जाओंगी पवन यह सोच कर खुश हो जाता है कि उसकी इच्छाएं पूरी होंगी मैं बांसुरी से कहता है मेरी यही इच्छा है कि मैं अपने माबाप को रहने के लिए अच्छा सा घर दे सकूँ और उन्हें पैसों की कभी कोई दिक्कत ना हो और अंत में यह चाहता हूँ कि मेरे पिताजी की एक अच्छी नौकरी लग जाए ठीक है पवन देखना बिल्कुल ऐसा ही होगा मैं तुम्हें एक मटका सोने के सिक्के दूंगी इसे लेकर जाओ इससे तुम्हारे पैसों की दिक्कत खातम हो जाएगी पवन उसे ले लेता है थोड़ी ही देर के बाद बासुरी दो टुकडों में तूट जाती है और वहां से गायब हो जाती है अगली सुबह जगतलाल को गाओं के सरपंच ने अपने पास बुलाया और कहा जगतला तुम बहुत समय से काम ढूंड रहे हो ना आज मैं तुम्हें काम देता हूँ आज से तुम मेरे लिए काम करोगे और हर रोज घर से यहां आने की ज़रूरत नहीं है मेरा एक घर खाली पड़ा है आज से ही तुम पूरे परिवार के साथ वहां रहने के लिए आ जाओ पवन समझ जाता है यह सब उसी जादूई बांसुरी का कमाल है अब पवन का पूरा परिवार खुशी खुशी रहने लगता है